Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Mithi. इस वीडियो में हम Ancient History of India के क्रैश कोर्स का एपिसोड 11 स्टार्ट करने जा रहे हैं। मैं आपको पिछली वीडियो में अर्ली वैदिक एज की Geography और Polity बता चुका हूँ, साथ में लिटरेचर भी बता चुका हूँ। इस वीडियो में हम Society और Religion पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ, हमारे सभी NCERT सब्जेक्ट्स के टेस्ट सीरीज फॉर्मेट में कोर्स आपको उपलब्ध हो जाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं। चलिए Society की बात करते हैं। देखो, मैं हमेशा से आपको कहता आया हूँ कि कुछ वजह तो रही थी कि राजा राम मोहन रॉय और दयानंद सरस्वती हमेशा ये कहते थे कि वेदास की तरफ जाओ, वेदास को काफ़ी इंपॉर्टेंस देते थे। और हमेशा जब भी उनको कुछ प्रूव करना होता था कि देखो हिंदुइज्म में तो विडो रीमैरिज है, चाइल्ड मैरिज है ही नहीं, या सद, या, अ, इन, इन्फेंटिसाइड वगैरह कुछ नहीं है, तो वो जो सेक्रेड टेक्स्ट का सहारा लेते थे किसी भी गलत काम को बैन करने के लिए, तो उससे हमें चीज़ पता चलती है कि आखिर बहुत सी चीज़ें अच्छी रही होंगी अर्ली वैदिक पीरियड के अंदर। अर्ली वैदिक एज की बात कर रहा हूँ मैं, और वही जानने के लिए हम पढ़ रहे हैं Society. देखिए, हम अब सबको पता है कि चार वर्णा होते थे, जैसे कि ऋग्वेदा में जो 10 मंडल है और जो टेंथ मंडल है उसमें पुरुष सूक्त है, पुरुष सूक्त है जिसमें चार वर्णों के बारे में दिया गया है। ठीक है, अब ये जो वर्ण है क्षत्रिय, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र, ये अर्ली ऋग्वैदिक एज में ऑक्यूपेशन के हिसाब से बटे गए थे। यानी कि मेरे अगर किसी के अगर पापा ब्राह्मण है तो उसका बेटा शूद्र भी हो सकता है, उसका बेटा एक वैश्य भी हो सकता है, मर्चेंट भी हो सकता है, उसका बेटा एक क्षत्रिय भी हो सकता है, और ब्राह्मण तो हो ही सकता है। तो आप जो कर्म करोगे उस हिसाब से आपका वर्ण होगा। और इसीलिए महात्मा गांधी भी हमेशा वर्ण बेस्ड Society की बात करते थे। बी आर अंबेडकर के और उनके यही अपोजिट व्यूज़ होते थे। बी आर अंबेडकर कहते थे कि पहले जो चीज़ें थी उनकी वजह से ही आज ये सब चीज़ें कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन चलती आ रही है। लेकिन महात्मा गांधी कहते थे कि मैं उस वर्ण सिस्टम की बात नहीं कह रहा जो लेटर वैदिक एज में हुई थी, मैं उसकी बात कर रहा हूँ जिसमें आदमी के कर्म के हिसाब से उसका चयन होता है उसके वर्ण में। तो ऑक्यूपेशंस भी हेरिडिटरी नहीं थे, यानी ये ज़रूरी नहीं है कि आपके पापा क्षत्रिय हैं तो आप भी क्षत्रिय ही बनो, आप मर्चेंट भी बन सकते हो और ब्राह्मण भी बन सकते हो। ठीक है, और कभी-कभी तो एक परिवार के मेंबर्स अलग-अलग प्रोफेशंस को अपनाते थे और अलग-अलग वर्णा को बिलोंग करते थे। यानी किसी का भाई ब्राह्मण है तो किसी का भाई वैश्य है, ठीक है, किसी के पापा क्षत्रिय हैं तो किसी का बेटा शूद्र है। तो ये सारी चीज़ें थीं जो उस टाइम पे बिल्कुल चलती थीं।
मोनोगैमस थी और पेट्रियार्चल थी। मोनोगैमस मतलब जिसमें एक व्यक्ति एक ही महिला से शादी करता था। पॉलीगैमी बाद में आई थी, मोनोगैमस था, पैट्रियार्चल था। हालांकि ये ध्यान रखना कि चीज़ें सारी पॉजिटिव थी, लेकिन पैट्रियार्चल हमेशा से ही हमारी Society रही है, यानी फादर जो था वो हमेशा रूल करता हुआ ही आ रहा था, चाहे फैमिली में हो, चाहे Society में हो, चाहे एडमिनिस्ट्रेशन में हो, मेल हमेशा ही रूल करता हुआ आ रहा है, लेकिन मोनोगैमस थी। ये बात याद रखने लायक है और मैं आशा करता हूँ आप याद रखेंगे। चाइल्ड मैरिज नहीं थी, हालांकि उस टाइम शादी जल्दी हो जाती थी, इतनी उम्र नहीं थी, लेकिन उतनी नहीं थी कि दस पंद्रह दस साल में कर दिया, सात साल में कर दिया। सबसे बड़ी बात विडो रीमैरिज थी। किसी का अगर हस्बैंड चले जाता था, मर जाता था, तो उसके जो यंगर ब्रदर है उससे विवाह हो सकता था उस महिला का। विडो रीमैरिज थी, नियोग इसको कहते थे। और ईश्वर चंद्र विद्यासागर अगर आपने मॉडर्न History में पढ़ा हो तो आपने देखा होगा कि उनकी वजह से विडो रीमैरिज एक्ट 1856, अगर मैं सही हूँ तो वो पास हुआ था, और उसमें उन्होंने वैदिक टेक्स्ट का हवाला देते हुए कहा था कि विडो रीमैरिज होती थी पहले भी, तो आज क्यों नहीं होती। अगर हम रिलीजन को इतना इंपॉर्टेंस देते ही हैं तो जो बातें अच्छी हैं वो क्यों नहीं अपनाते। तो काफ़ी जो है ये बात चर्चा में रही भी थी। तो फादर की प्रॉपर्टी सन इनहेरिट करता था, ये ज़रूर याद रखिएगा आप। फादर की प्रॉपर्टी सन के पास जाती थी, क्योंकि महिला का तो, एक लड़की का तो शादी हो जाती थी ना, तो राइट टू प्रॉपर्टी मूवेबल में भी थी और इमूवेबल में भी थी। प्रॉपर्टी इनहेरिट कौन करता था? सन। प्रॉपर्टी जो राइट टू प्रॉपर्टी था वो मूवेबल में भी थी, यानी कि किसी की गाय भैंसे हैं, हॉर्स है, गोल्ड है, आभूषण है, सोना चांदी जवाहरात सब उसके बेटे के होंगे। राइट टू प्रॉपर्टी उसके बेटे की होगी और यहाँ की लैंड और हाउस भी उसका ही होगा। ठीक है। खीर आपने खाते हो, खीर आप खाते हो तो उस टाइम खीर का भी जो है भोजन था। ग्रेन कुक्ड विद मिल्क, जिसको वहाँ कहते थे क्षीर पकड़ मोड़नम, पकड़ पक मोड़नम, ठीक है, क्षीर पक मोड़नम, खीर इसको मैं बोलूँगा शॉर्ट में। मीट खाया जाता था फिश, बर्ड्स का और एनिमल्स का, ये ध्यान रखिएगा। उस टाइम मीट भी चलता था। काऊ बहुत सेक्रेड मानी जाती थी और मैं आपको ऑलरेडी कह चुका हूँ कि Early Vedic Age में काऊ बहुत इंपॉर्टेंट थी। मैंने आपको समझाया था पिछले एपिसोड में भी, प्रीवियस एपिसोड में भी, कि लैंड उस टाइम पे इतना इंपॉर्टेंस नहीं रखता था जितनी काऊ थी।
आप मेरे काऊ, आप मेरी ज़मीन पे आके बैठ जाओ, पर काऊ तो मेरी ही है, आप काऊ के ऊपर खुद जो है डोमिनेंस नहीं जता सकते। काऊ अघन्य थी, मेरी काऊ कि मेरे पास कितनी काउज हैं वो उस हिसाब से मैं जो है वेल्थी हूँ या नहीं हूँ वो Society डिटरमाइन करेगी। साथ ही साथ काऊ अगण्य है, हाथ भी नहीं लगा सकते आप, मार भी नहीं सकते काऊ को। उसके पनिशमेंट्स काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती थी, सज़ा काफ़ी, कभी कभी तो मौत की सज़ा भी मिल जाती थी। एल्कोहलिक ड्रिंक्स, सुरा एंड सोम भी कंज्यूम होती थी, तो मीट भी खाते थे और ऐसे पदार्थ एल्कोहलिक ड्रिंक्स का सेवन भी होता था। Society एग्रीकल्चरल भी थी और वहाँ पे लोग जो थे पास्टोरल थे, चरवाहे थे, खेती भी होती थी, हालांकि इतनी नहीं होती थी कि सफिशिएंट सरप्लस हमारे पास हो जाए, लेकिन काउज जितनी होंगी उतनी आपकी अमीरी घोषित होगी। इंटरटेनमेंट के नाम पे म्यूज़िक, डांसिंग, चैरियट रेसिंग, रथ घोड़े से रेस लगाते थे, डांस करते थे। और डाइस तो मैं आपको बता चुका हूँ हड़प्पा में कि हड़प्पा में तो चेस और डाइस तक खेलते थे, तो डाइसिंग जो है वो यहाँ पे भी होती थी। रिलीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, रिलीज याद, रिलीजन याद रखिएगा। पूजा होती थी जिनकी भगवानों की, वो एक तरीके से नेचर से बिलोंग करते थे। फॉर एग्जांपल आपके अगर मैं बोलूँ फायर, तो फायर तो एक फायर तो पवित्र मानी जाती थी, मतलब इंसान और भगवान के बीच में इंटरमीडिएट मानी जाती थी। फॉर एग्जांपल मैं अगर आपसे पूछूं कि आप जब हवन करते हो या फिर जब आप पूजा होती है तो आप जो भी दाप चढ़ाते हो वो आग में क्यों चढ़ाते हो? ऐसा माना जाता था, ऐसा थ्योरीज भी आई हैं कि उस टाइम पे, और आज भी मानते हैं कि जो धुआं है, जो हम कुछ चढ़ा रहे हैं आग में, वो उस अग्नि में धुआं बन के ऊपर आकाश में भगवान के पास चला जाएगा। तो हम ये जरिया है, अग्नि एक जरिया है हमारी चीज़ें भगवान को लौटा, मतलब जो भी हम कर रहे हैं, चढ़ा रहे हैं भगवान को, वो भगवान के पास पहुंच जाए। थर्टी थ्री गॉड्स थे उस टाइम पे, बाद में डिवाइड भी होती चली गई, कैटेगरीज भी बढ़ गई। पृथ्वी यानी जो टेरेस्ट्रियल अर्थ पे जो रहते हैं, उससे ऊपर आकाश में अंतरिक्ष में जो रहते हैं एरियल, फिर उससे ऊपर द्युस्थन, द्युस्थन जो सेलेस्टियल हैं जो उससे भी ऊपर हैं, ठीक है। तो इंद्र, पुरंदर और अग्नि और वरुणा, ये ध्यान रखिएगा मोस्ट पॉपुलर डेटीज थे ऋग्वैदिक आर्यंस के। इंद्र जो थे वो आप, अग्नि जो थे वो आपकी टेरेस्ट्रियल थी, इंद्र आपके एरियल हो गए और वरुण आपके सेलेस्टियल हो गए। ऐसे याद कर सकते हैं, टेरेस्ट्रियल यानी पृथ्वी पे, आग जो है वो पृथ्वी पे थी हमारी, और भगवान इंद्र भगवान तो ऊपर है तो एरियल हो गए। और उससे ऊपर जो वाटर है वरुण, अभी हम पढ़ेंगे वरुण गॉड किसके लिए जो है माने जाते थे, वो सेलेस्टियल हो गए। मैं अभी क्लेरिफाई कर देता हूँ आपको, ये गॉड्स के नाम है और ये किसको पर्सोनिफाई करते थे वो ये आपके सामने प्रेजेंट कर दिया है मैंने।
इसमें आप पढ़ेंगे जो सूर्य है, अच्छा इसमें मैंने वरुण लिखना भूल गया, वरुण जो थे भगवान वो पानी को पर्सोनिफाई करते थे, यानी पानी के भगवान थे वे, ठीक है। जैसे सूर्य आपके सन है, सावित्री लाइट की गॉड है, मित्र सोलर गॉड है, और god of marriage Pushan, Vishnu god which covered earth in three steps, Rudra god of animals, Dyaus oldest god and father of the world, Yama god of death, ये तो पता ही होगा आपको, Ashwin Nasatya god of health and mortality, Aditi mother of god, Sindhu river goddess. अब अगर प्रश्न आ जाए कि यहाँ पे जो गॉड्स थे ऋग्वैदिक में उनमें से इंपॉर्टेंट मेजर पॉपुलर डेटीज कौन थे, तो इंद्र, अग्नि, वरुणा सबसे पॉपुलर थे। अदिति, सिंधु थी, मे गॉडेस थी, गॉड भी थे, लेकिन तीन बहुत इंपॉर्टेंट थे, बाकी जो थे वो इतने मेजर नहीं थे। समझ रहे हैं ना आप। कभी कभी जब भी गॉड्स की, कुछ गॉड्स ऐसे भी थे जिनको एनिमल्स में विजुअलाइज किया जाता था। फॉर एग्जांपल अगर हम आज की बात करूँ तो गणेश जी हैं, उनमें जो एलिफेंट को विजुअलाइज किया जाता है, तो उस टाइम एलिफेंट एनिमल्स को विजुअलाइज किया जाता था, लेकिन एनिमल वर्शिप नहीं थी। फॉर एग्जांपल आप गाय की पूजा करते हो आज जाके, उस टाइम पे गाय की पूजा नहीं करते, सेक्रेड मानते थे, पवित्र मानते थे, बट वर्शिप नहीं करते थे, एनिमल की वर्शिप नहीं करते थे। उस एनिमल को भगवान का रूप देकर जरूर वर्शिप कर सकते थे। अब मैं कनेक्शन जो जोड़ पा रहा हूँ, मेरा जो विचार वो ये है, एनिमल वर्शिप इसलिए भी नहीं होती थी क्योंकि मैंने समझाया था आपको कि मीट खाया जाता था, फिश जो फिश है अपने फिश एनिमल्स का मीट खाया जाता था, तो उस टाइम पे एनिमल की इतनी इंपॉर्टेंस नहीं होगी, इतनी जो है उनको पर्सनिफाई नहीं किया होगा गॉड के साथ, ठीक है। तो गॉड्स की वर्शिप होती थी लेकिन एनिमल वर्शिप नहीं होती थी। नेचर हीनोथिज्म था। हीनोथिज्म मतलब मैं आपको बताता हूँ, कई तरह के भगवान थे। अच्छा एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ऐसा क्यों था कि ऋग्वैदिक में नेचर से रिलेटेड ही गॉड बनते थे, मतलब नेचर से रिलेटेड भी गॉड बनते थे। फॉर एग्जाम्पल अगर सन है तो उसको भगवान क्यों बना दिया कि सूर्य भगवान है? देखिए कहा जाता है कि उस टाइम पे साइंटिफिक नॉलेज नहीं थी, तो लोग उस चीज़ को डिस्क्राइब नहीं कर पाए कि आखिर सूर्य आ कहाँ से रहा है, क्यों आ रहा है, वजह क्या है। तो उन्होंने इसको डिवाइन रूप दे दिया कि सूर्य भगवान है, वे इस तरीके से हम आते हैं, रोशनी दे के चले जाते हैं। पानी, अग्नि, सूर्य, इस तरीके से हमारे सारे भगवान हम उनको मानते हैं। धरती माता, तो ये सारी चीज़ें हम जो है हर कई तरह के गॉड्स में बिलीव है हमारा, और हर गॉड उसकी कैटेगरी में हाईएस्ट है। फॉर एग्जाम्पल वाटर की कैटेगरी में वरुण हाईएस्ट है, ठीक है, लाइट की कैटेगरी में सावित्री हाईएस्ट है, कैटल की कैटेगरी में पूषण हाईएस्ट है, समझ रहे हैं ना आप। तो इंद्र जो थे वो सबसे हाईएस्ट उस टाइम पे सब, वो इन इंद्र को वैसे डिस्ट्रॉयर ऑफ फोर्ट्स माना जाता था। आर्यन जो थे वो समझते थे कि हम जब भी लड़ने जाएंगे इंद्र हमारे पीछे आएंगे और हमको साथ देके जो दुश्मन के जो किले हैं, जो, जो भी सेना है उनको मार देंगे। तो इंद्र जो थे वो डिस्ट्रॉयर ऑफ फोर्ट्स भी माने जाते थे और पुरंदर भी उनको कहते थे। तो इंद्र सबसे इंपॉर्टेंट थे और बाकी के जो गॉड्स थे उनकी कैटेगरी में हाईएस्ट थे। I hope आपको चीज़ें क्लियर हो रही होंगी, देख सकते हो आप। Aditi mother of gods, Rudra god of animals. चलिए आज के लिए इतना ही। कल हम Early Vedic Age की इकोनॉमी, वो लास्ट टॉपिक हुआ, फिर लेटर वैदिक एज पूरा कवर कर ही लेंगे कल, ठीक है। तो गुड बाय।